Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Rail Kaushal Vikas Yojana का new recruitment notification online form आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, जो ये नोटिफिकेशन है ये आपके Rail Kaushal Vikas Yojana में उनतीसवें बैच के लिए जारी की गई है, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं 7 जनवरी 2024 से 20 जनवरी 2024 तक। कैसे आवेदन करना है, क्या-क्या डिटेल्स आपको फिल करनी है, इस सभी डिटेल्स के बारे में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। और इससे रिलेटेड जो भी जानकारी आपको चेक करनी है वो आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में जॉब रास्ता डॉट कॉम पर, जहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। बात करेंगे यहाँ पर इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जिसमें आपको यहाँ बताया गया है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज, जो कि फ्रेंड्स ऑर्गेनाइज करता है short term training programme for friends आपके अंडर Rail Kaushal Vikas Yojana के अंतर्गत। इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो एलबीटी कंडीशंस हैं, इसमें 10वीं क्लास पास आउट होना आपका जरूरी है। 18 से 35 साल आपका एज क्राइटेरिया रहेगा, जो कि डेट ऑफ नोटिफिकेशन पर काउंट होगा। सिलेक्शन कैसे होगा तो ये परसेंटेज मार्क्स के बेसिस पर होगा 10th class के, जिसमें आपकी मेरिट लिस्ट यहाँ पर तैयार की जाएगी। इसमें फ्रेंड जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो 7 जनवरी 2024 से आपके ऑनगोइंग हो गए हैं, जिसके लिए आपको अप्लाई करना है। ये फ्रेंड्स यहाँ पर एक सच ट्रेनिंग प्रोग्राम है जो कि फ्रेंड्स आपका यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट नहीं होता, ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए। आपको ओनली एक ट्रेनिंग मिलेगी, कोई भी रिजर्वेशन नहीं है। 75% कंपलसरी अटेंडेंस है। 3 वीक्स का ये कोर्स ड्यूरेशन होता है, मतलब 18 दिन का, जिसका पास क्राइटेरिया है 55% रिटर्न में और 60% प्रैक्टिकल में। इसके बाद इंस्ट्रक्शंस आपको दिए गए हैं, तो यहाँ पर देखिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है 7 जनवरी 2024 से 20 जनवरी 2024 तक, और 22 जनवरी 2024 को एक ऑटोमेटिक लिस्ट जारी होगी shortlisted and waitlisted candidate के लिए, जिनको Email ID और एसएमएस के जरिए जानकारी प्रोवाइड कर दी जाएगी। सेलेक्टेड कैंडिडेट जो होंगे उनको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स, आपका मैट्रिक या टेंथ का मार्क्स सर्टिफिकेट या सर्टिफिकेट, फोटो आईडी, आपका जो देखिए नोटराइज एफिडेविट, मेडिकल सर्टिफिकेट, ये सब आपको शो करना होगा। ये जानकारी आपको यहाँ पर दी गई है। और डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड क्या क्या रहेंगे तो फोटोग्राफ सिग्नेचर है, मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट है, मैट्रिकुलेशन का मार्कशीट है, फोटो आईडी प्रूफ है, एफिडेविट है जो कि 10 रुपये के स्टाम्प पेपर पर होना चाहिए, और मेडिकल सर्टिफिकेट है। तो अब ये आपकी यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस हैं जो कि आप, आप पढ़ सकते हैं। अब बात करते हैं फॉर्म अप्लाई के लिए। तो देखिए ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है जहां पर आपको देखिए अप्लाई here का ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आपको नोटिफिकेशन नंबर डालकर आपको स्टेट, आपका जो भी स्टेट है वो आपको सेलेक्ट करना है, इंस्टीट्यूट का नाम यहाँ पर देकर सर्च करना होगा। पर आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन भी करना होगा। आप डायरेक्टली सर्च करके चेक कर सकते हैं कि अवेलेबल ट्रेनिंग शेड्यूल कौन-कौन से हैं, वो आप यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे।
अब यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन मिलता है साइन इन या साइन अप का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। साइन अप लिंक पर क्लिक करने के बाद अगर आपका कोई अकाउंट बना हुआ है तो आप डायरेक्टली लॉगिन कर सकते हैं, कोई अकाउंट नहीं है तो आप साइन अप वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तो फ्रेंड्स इस साइन अप वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अब आपको देखिए यहाँ पर कुछ बेसिक जानकारी एंटर करनी है, जिसमें सबसे पहले है आपका फर्स्ट नेम, मिडिल या लास्ट नेम है तो आप दे सकते हैं, नहीं है तो आप ब्लैंक छोड़ देंगे। इसके बाद आपकी मेल आईडी और मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद है आपका DOB means date of birth, तो आपका फ्रेंड्स जो भी डेट ऑफ बर्थ है, डेट मंथ एंड ईयर वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। आपका आधार कार्ड नंबर आपके पास है तो अपना आधार कार्ड नंबर आप दे सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है आपके पासवर्ड का। पासवर्ड कैसा होना चाहिए, तो पासवर्ड फ्रेंड्स 8 से 15 कैरेक्टर का, जिसमें आपके lower case, upper case, numerical value और स्पेशल कैरेक्टर आपके उस पासवर्ड में होना जरूरी है। अब देखिए यहाँ पर सैंपल के तौर पर मैं आपके सामने जो पासवर्ड है वो शो करूंगा लिखकर कि आप कैसे पासवर्ड दे सकते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स आप यहाँ पर देखिए कैपिटल लेटर्स यूज़ करें, आप स्मॉल लेटर्स यूज़ करें जो कि आपको यहाँ पर दिया गया है। इसके बाद आपसे कहा गया है नंबर्स यूज़ करने के लिए, तो आप नंबर्स यूज़ कर लेंगे। इसके बाद आपसे कहा गया है स्पेशल कैरेक्टर के लिए, तो आप कोई भी स्पेशल कैरेक्टर यहाँ पर यूज़ कर लेंगे। तो जो ये गाइडलाइन दी गई है ये गाइडलाइन आपको फॉलो करनी है। 8 से 15 कैरेक्टर का कम से कम आपका पासवर्ड होना चाहिए। इसके बाद आप यहाँ से साइन अप कर लेंगे। इसके बाद आपका देखिए फ्रेंड्स रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा और आपको यहाँ पर देखिए एक मैसेज मिलता है कि verification email has been successfully sent, मतलब आपकी जो मेल आईडी है उस पर एक मेल जाएगा। वो मेल फ्रेंड्स आपके मेल बॉक्स पर आपको चेक करना है। अगर उसमें नहीं मिलता है तो आप स्पैम फोल्डर चेक कर सकते हैं और उसके थ्रू आपके जो मेल आईडी है या फॉर्म के जो लॉगिन डिटेल्स हैं उसको आपको सबसे पहले वैलिडेट करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जब आपकी मेल आईडी पर आप लॉगिन करते हैं और उसके जो मेल बॉक्स है उस पर आप चेक करते हैं तो आपको फ्रेंड्स वहाँ पर देखिए वेरीफाई your mail का ऑप्शन मिलता है। आप इस लिंक पर क्लिक कर देंगे। इस लिंक पर क्लिक करने के बाद आपको देखिए कुछ इस तरह का मैसेज मिलेगा, thank you for email confirmation, now you can log in your account, मतलब अब आप अपने अकाउंट पर लॉगिन कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको आना होगा साइन इन पोर्टल पर, जिसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए आपकी मेल आईडी, जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया होगा और जो एक कैप्चा कोड आपको दिया गया है ये डालकर आप यहाँ से लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आप अपने पोर्टल पर लॉगिन हो जाते हैं। पोर्टल पर लॉगिन होने के बाद फ्रेंड्स सबसे पहले देखिए यहाँ पर आपको जो ये ऑप्शन है इसमें आपको मल्टीपल ऑप्शन मिलते हैं, जैसे profile, edit profile, employment, change password और लॉगआउट का। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप यहाँ पर देखिए इस प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर जाएं और प्रोफाइल पर जाने के बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए तीन ऑप्शन जो है आपके पर्सनल डिटेल, क्वालिफिकेशन और एड्रेस, ये आपको कंप्लीट करना होगा। सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एंटर करना है आपका फादर नेम। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एंटर करना होगा आपका मदर नेम। इसके बाद जेंडर ऑप्शन है तो यहाँ से आप आपका जेंडर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद अगर आपको ब्लड ग्रुप पता है तो आप ब्लड ग्रुप की एंट्री कर सकते हैं, नहीं पता है तो आप इसे यहाँ पर ब्लैंक छोड़ देंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर category general, OBC, SC, ST जो भी कैटेगरी आपकी है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें फ्रेंड्स आपको कोई रिजर्वेशन नहीं होता है, आपको बस अपना जो प्रोफाइल है वो कंप्लीट करना है। अब आप इसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर जाएंगे।
नेक्स्ट स्टेप पर जाने के बाद अब आपको देनी है आपकी क्वालिफिकेशन। तो सबसे पहले बोर्ड का नाम है तो आपको यहाँ पर देखिए बोर्ड की यहाँ पर देखिए लिस्ट मिल जाती है। आपके अकॉर्डिंग इनमें से जो भी बोर्ड आपका है वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। आपका मार्कशीट नंबर क्या है वो आपको देना है, आपकी परसेंटेज कितनी है वो आपको यहाँ पर देनी है और ईयर ऑफ पासिंग क्या है वो आपको यहाँ पर देना होगा। अब यहाँ पर देखिए अगर आपका सीजीपीए है तो आपको सीजीपीए को 9.5 से मल्टीप्लाई करना है। जैसे सीजीपीए है 8.76 तो आप इसे 9.5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपकी परसेंटेज आएगी 83.22%। ये आपको फ्रेंड्स यहाँ पर एंटर करनी होगी। अगर आपका सीजीपीए सिस्टम है तो उसे परसेंटेज में कन्वर्ट करके ही आप यहाँ लिखें और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर दें। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है आपके कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस का। तो यहाँ पर फ्रेंड्स पूरा एड्रेस जो भी आप लिखते हैं वो एड्रेस आप यहाँ पर लिखेंगे। स्ट्रीट एड्रेस लाइन 2 में आपका कोई एड्रेस पूरा है तो वो आप दे सकते हैं। आपका पिन कोड क्या है ये आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट और स्टेट ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा। तो ये बेसिक जानकारी है। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से प्रीव्यू चेक कर सकते हैं और उसके बाद आप यहाँ से डाटा को अपडेट कर सकते हैं। इसके बाद देखिए आपका जो प्रोफाइल है वो कंप्लीट हो गया है। प्रोफाइल कंप्लीट होने के बाद आप अप्लाई हेयर पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर नोटिफिकेशन नंबर को सेलेक्ट करेंगे। स्टेट जहाँ से आप आवेदन करना चाहते हैं वो स्टेट सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद इंस्टीट्यूट के नेम है तो आपके अकॉर्डिंग जो भी इंस्टीट्यूट का नाम आप यहाँ से सेलेक्ट करना चाहें वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए अवेलेबल जो ट्रेनिंग शेड्यूल है वो आपको मिल जाएगा। इसमें से फ्रेंड्स जो भी आपका ट्रेनिंग शेड्यूल है तो वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें नहीं है तो आप कोई अदर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट सेलेक्ट करें और उसके बाद वहां से फ्रेंड्स आप शेड्यूल चेक कर सकते हैं और उसके बाद आपको अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। तो फ्रेंड्स जैसे ही आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे नीचे फ्रेंड्स देखिए आपको यहाँ पर देखिए ट्रेड का और मंथ का नाम मिल जाएगा। अगर आप मान लीजिए किसी और ट्रेड के लिए भी आवेदन करना चाहें तो आप यहाँ से उसे अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद जितनी भी ट्रेड आप सेलेक्ट करते हैं मैक्सिमम 3 का आपको ऑप्शन मिलता है ट्रेनिंग करने के लिए। इसके बाद आप यहाँ से इसे सबमिट कर देंगे। इसके बाद देखिए आपकी जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाती है। फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो एप्लीकेशन सेक्शन है यहाँ पर आपको एक लिंक मिलता है एप्लीकेशन स्टेटस का। आप इस ऑप्शन पर जाएंगे और यहाँ पर देखिए आपको आपका एनरोलमेंट आईडी मिल जाएगा, नोटिफिकेशन नंबर, इंस्टीट्यूट का नाम, ट्रेड मिल जाएगा और आपको यहाँ पर सबमिटेड शो करेगा। आपको यहाँ पर प्रिंट एप्लीकेशन का ऑप्शन भी मिलेगा तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं अपने एप्लीकेशन फॉर्म को प्रिंट रख करने के लिए। साथ में अगर आप चाहते हैं विड्रॉ करना तो आप विड्रॉ कर सकते हैं, दोबारा से अप्लाई कर सकते हैं अगर आपको कोई गलती लगती है तो, या आपने कोई गलत ट्रेड के लिए अप्लाई कर दिया है तो। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको सारी जानकारी प्रोवाइड कर दी है कैसे आप Rail Kaushal Vikas Yojana का Online Form Apply कर सकते हैं। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है, आप चाहते हैं ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो LIKE, SUBSCRIBE एंड SHARE जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.